हेलो फ्रेंड्स एंड इस्टुडेंट्स पटल कोचिंग में आपका सौगत है हम लोग सेंपल कोस्टन पेपर क्लास 10 बेसिक 2020 में कोस्टन नमबर 31 साल वो करेंगे कोस्टन नमबर 31 है मैं टली किस्पीर साफ डी आई 6 संटीमेटर 8 संटीमेटर 10 संटीमेटर इस्पेक्टिवली यार मिल्टेट टू फार्म असालेड इस्पीर इसमें क्या दिया है इसमें दिया है कि तिन थो अलग-अलग इस्पीर हैं ये तिनों इस्पियर जिनका रेडियस R1, R2, R3 है और माले जिनका वाल्यूम B1, B2, B3 है इनको पिगला दिया जाता है पिगलाने के बाद तिनों के द्वारा एक नया बड़ा इस्पियर बनाया जाता है माले जिनका नया इस्पियर का जो रेडियस R है इसका वाल्यूम B2 है तो हम लोगों को पुछता है कि नया जो इस्पियर बनता है या गोला बनता है उसका रेडियस क्या होगा तो लेड बनता है रैस्पियर बनता है रेडियस क्या जो रेडियस क्या बनता है and V1, V2 and V3 are volumes of given sphere so V1 equal to 4 by 3 R1 cube V2 4 by 3 R2 cube V3 4 by 3 R3 cube and let radius of radius and volume of resulting sphere R R and V respectively I have to have to R and V so total volume equal to what is 4 by 3 R3 cube now what is 3 volume which is volume so from question question V V V equal to V1 plus V2 plus V3 V1 plus V2 plus V3 4 by 3 plus V3 4 by 3 pi R3 cube putting R1 equal to 6 cm R2 equal to 8 cm and R3 equal to 10 cm and R3 equal to 4 by 3 pi R cube sub 4 by 3 common is common and inside 6 power 3 plus 8 power 3 plus 10 power 3 ये दो cancel out हो जाएगा equal है तो R power 3 equal to 6 36 36 216 plus 88 64 64 512 plus 10 power 3 1000 R R power 3 equal to जिससे अब sum हो जाएगा ते हो जाएगा 8 2 7 1 अब यहां पी इसका हम लोग को cube root निकालना है cube root निकालने के लिए हम लोग प्राइम फेटर जी सम्हेतर यूट करेंगे ते हो जाएगा 28 16 26 12 24 28 23 26 22 24 21 26 यहां पे अलग्स कर देरां इसको 21 28 25 24 22 27 यहां पे 27 29 23 23 23 23 22 22 22 23 23 23 क्या होता है कि इस टैप का जो थरी का प्यार होता है उसमें एक कोहनों लिखते हैं तो टेकिंग क्यूरूट तो र इकल टो हो जाएगा 2 x 2 x 3 तो यह हो जाएगा 2 x 2 जा 4 जा 12 cm तो radius of resulting square is 12 cm is cancer तो students, friends, चैनल को लाइक करें, share करें, subscribe करें और चैनल देखने के लिए मैंसा कि तरह आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद